गाइस आज मैं आप लोगों को मेरा गाँव दिखाऊँगी जो है भोपाल में। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊँगी मैं किसमें बैठ के आई हूँ। तो गाइस हम लोग ट्रैक्टर में बैठ के आए हैं और देखो यहाँ पर बहुत सारी गाय भी है, आप देख सकते हो। देखो गाइस यहाँ पर जैसे कि चार गाय हैं। फिर इसके बाद मैं आपको यहाँ के खेत भी दिखाऊँगी और देखो गाइस यहाँ पर स्टोर रूम भी है, आप देख सकते हो। देखो गाइस यहाँ पर स्टोर रूम भी है और यहाँ पर बर्तन भी धो सकते हैं। चलो गाइस मैं आपको आगे चल के दिखाती हूँ। कमरे में आपको लास्ट में दिखाऊँगी, सबसे पहले बाकी और चीज़ें दिखा देती हूँ। और देखो गाइस यहाँ पर भी बहुत सारा कूड़ा रखा हुआ है। तो चलो गाइस अब इधर चलते हैं हम। देखते हैं यहाँ पर है क्या आखिर। ओ गाइस ये देखो ये देखो, यहाँ पर एक कुआँ है, लेकिन उसमें पानी नहीं है गाइस। और यहाँ थोड़ा आगे चलो, यहाँ पर तो एक बहुत बड़ा सा कुआँ है। आप लोग कमेंट में बताना कुएँ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं। मैं सबके कमेंट पढ़ूँगी। तो ये देखो गाइज़ यहाँ पर ये बहुत गहरा कुआँ है, इसके नीचे तो मैं नहीं जा सकती और आपको दिखा भी नहीं सकती, लेकिन मैं आपको दिखाऊँगी बड़ों के साथ। तो जब तक हम चलो एक कमरा देख लेते हैं। तो गाइज़ कमरों से पहले मैं आपको एक अच्छी सी यूनिक चीज़ दिखाना चाहती हूँ जो मैंने यहाँ पर देखी है। तो लेट्स गो गाइज़, हमें इधर से इधर होके जाना पड़ेगा। तो चलो गाइस, यहाँ पर बहुत ज़्यादा मिट्टी है वैसे मैं कहूँ। देखो गाइस यहाँ पर टमाटर देखो, ऐसे लगता है। ये देखो गाइस टमाटरों को, और ये बहुत ज़्यादा लाल भी है, आप देख सकते हो चाहे तो। बहुत टेस्टी भी होंगे। मैं आपको रात में बताऊंगी इनको खा के कैसे लगते हैं। और यहाँ पर धनिया भी है, देखो गाइस। तो वहाँ देखो कितना क्यूट सा फ्लावर है गाइस। चलो अब हम खेत के और आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं। गाइस मुझे देखते देखते यहाँ पर देखो क्या दिखा है। Wow this is so cute. चलो गाइस चलते हैं यहाँ से और अब आपको हम यूनिक सी खेत दिखाते हैं, यूनिक से, सच में बहुत ज़्यादा यूनिक है वो। यहाँ पर जगह जगह पे ये पेड़ लग रहे हैं धनिए के। वैसे इनमें धनिए भी उग रहे हैं गाइस, ऐसा नहीं कि नहीं उग रहे। अब मैं आप लोगों को जो दिखाने वाली हूँ वो सबसे यूनिक है। ये देखो गाइस, वाओ, ये देखो गाइस, ये कितनी सॉफ्ट है, वाह। आप अगर कभी भोपाल आए होगे तो आपने देखे ही होंगे। खेत बहुत बड़े होते हैं सच में, बहुत ही ज़्यादा।
आप देख सकते हो। और ये पूरे के पूरे खेत हमारे दादाजी के हैं। आप देख सकते हो। चलो गाइस अब हम यहाँ से चलते हैं। वैसे ही अगर मानो तो ये भूल भुलैया के टाइप का है। तो चलो गाइस थोड़ी सी मेहनत करने पे आप आ रहे हैं गाइस वैसे बहुत ज़्यादा हार्ड है, आप देख सकते हो। ये देखो गाइस ये सच में बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है, आप देख सकते हो। आपके भी गाँव में कभी ना कभी तो ऐसे पेड़ होंगे ही, जो सबसे अलग हो। तो आप लोग मुझे कमेंट में बताना आपके यहाँ पर कौन से पेड़ है जो सबसे अलग है। और मैं उस पर रिप्लाई ज़रूर करूँगी गाइस। वैसे अगर ये वीडियो ज़्यादा बन गया है तो मैं इसको सेकंड पार्ट में लाऊँगी। Okay, bye bye.